Good afternoon student. Students, आज का टॉपिक हमारा रहेगा कि consumer equilibrium in case of two or more commodity. अब हमने पिछली वीडियो में क्या पढ़ा था कि जब हम एक गुड्स को लेते थे, ठीक है, उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन उसके प्राइस के लेवल के बराबर होता है कि नहीं, ठीक है। कब किस कहने का मकसद ये कि जो अगली यूनिट जब हम कंज्यूम करते हैं तो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन उसके प्राइस के बराबर होना चाहिए था। ये हम लोगों ने पढ़ा था। हम लोगों ने क्या पढ़ा था, फार्मूला पढ़ा था, हमने ये फार्मूला पढ़ा था कि M M U X equal to P X होना चाहिए था, ये होना चाहिए था फार्मूला। आज हम पढ़ेंगे दो commodity के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि दो commodity जब यूज़ करते हैं तो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन क्या होना चाहिए, कि बराबर होना चाहिए। मतलब कहने का सेंस ये है कि जब हम दो, दोनों गुड्स यूज़ करते हैं तो दोनों गुड्स से, से मिलने वाला अगला जो सेटिस्फेक्शन होगा वो क्या होना चाहिए, उसकी मनी वैल्यू के बराबर होना चाहिए, ठीक है। अब इसके डिफिनेशन पढ़ते हैं, देखिए क्या है। The consumer is said to be in, the consumer is said to be is in equilibrium. Consumer कब equilibrium होगा, of a point at which, ऐसे पॉइंट पर होगा जहां पर क्या है, the marginal utility of money expenditures. Marginal utility of expenditure मतलब क्या होता है कि M U X upon P X, मतलब कि जो अगले, अगली यूनिट से मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन है उसके प्राइस से बराबर, ठीक है, उस पर कितना खर्च कर रहे हैं। On both the goods are equal in symbolic terms, मतलब कि नंबर में, कि मतलब कि जब हम अगली यूनिट यूज़ करते हैं, ठीक है, उसकी प्राइस की वैल्यू की क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। मतलब अगली यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन उसकी मनी वैल्यू से क्या होना चाहिए, उसकी प्राइस की वैल्यू से क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। दोनों गुड्स हो गए। अब एग्जाम्पल समझिए यहाँ पर, जैसे मान लीजिए हमने दो गुड्स लिया है, दस रुपये का क्या लिया हमने, डेयरी मिल्क लिया, और पाँच रुपये का एक पार्ले जी बिस्किट लिया, ठीक है। तो मान लीजिए कि मान लीजिए मुझे एक जब, जब हम एक यूज़ करते हैं डेयरी मिल्क तो उससे मेरा सेटिस्फेक्शन कितना होता है, पचास, ठीक है। तो मान लीजिए कि जब हम एक यूज़ करते हैं कितना होता है, पचास सेटिस्फेक्शन मिलता है, तो पचास अपॉन टेन कितना, पाँच, मतलब कि हर एक डेयरी मिल्क पर यूज़ करने पर हर एक रुपये में मुझे कितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, पाँच रुपये का मिल रहा है। उसी तरीके से हम दूसरे गुड्स को तब तक यूज़ करते रहेंगे जब तक एक हर, तब तक उसकी मनी वैल्यू किसके बराबर ना हो जाए, पाँच रुपये की सेटिस्फेक्शन बराबर ना हो जाए, ठीक है। समझ में आया? हम दोबारा फिर समझाते हैं आप लोग को। है देखिए ये कह रहा है इसमें कि Consumer equilibrium क्या होता है कि उससे जो मिलने वाला सेटिस्फेक्शन उसके प्राइस की वैल्यू के बराबर हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम दो गुड्स को लेंगे तो दोनों गुड्स की equilibrium क्या होना चाहिए, बराबर होनी चाहिए, उसकी जो मनी वैल्यू क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। मान लीजिए हमने पचास मन दस रुपये का एक डेयरी मिल्क लिया और पाँच रुपये एक पार्ले जी बिस्किट लिया, ठीक है।
तो मान लीजिए कि जब एक डेयरी मिल्क हम कंज्यूम करते हैं तो कितना सेटिस्फेक्शन मिलता है? पचास का, ठीक है। तो मान लीजिए पचास सेटिस्फेक्शन मिलता है तो एक डेयरी मिल्क कितने की? दस रुपये की। तो डिवाइड कर कितना आ गया? पाँच। मतलब कि हर एक डेयरी मिल्क पर कितना सेटिस्फेक्शन मूल्य मिल रहा है? पाँच रुपये का सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। तो दूसरा गुड तब तक हम यूज़ करेंगे जब से उनने वाला सेटिस्फेक्शन कितना उसके पाँच रुपये के बराबर न हो जाए, ठीक है। तो M U X upon P X equal to M U Y upon P Y equal to M U M, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? It is also known as a equi marginal utility बोलते भी हैं, ठीक है, law of equi marginal utility. और क्या बोलते हैं? लॉ ऑफ मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन बोलते हैं, और इसको गोसेन सेकेंड लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। अब स्टूडेंट देखिए, हम लोग इसके लिए शेड्यूल लेंगे तो आपको एकदम ईजी समझ में आ जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स, हमने शेड्यूल क्या लिया कि हमने मनी को इनकम क्या किया, हमने कांस्टेंट मारा साठ रुपया, ठीक है। तभी तो हम दो गुड्स को कंपेयर करेंगे। अगर मान लीजिए कि हमने अगर मेरे पास अनलिमिटेड रुपीज़ रहेगा तो हमारा सेटिस्फेक्शन कभी होगा नहीं, हमेशा हम क्या करेंगे, परचेज करते रहेंगे। तो मुझे पॉकेट में कितना रखना है, साठ रुपये रखना है। साठ रुपये रख करके मैं पाँच सौ रुपये की चीज़ की एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकता। तो हमें साठ रुपये के अंदर ही अपने क्या करना है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेना है कि दोनों गुड्स का कब equilibrium होगा जहाँ पर मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगा। हमने प्राइस गुड एक्स कितना रखा, दस रुपये रखा, ठीक है। अगर डेयरी मिल्क मान लीजिए, अब प्राइस ऑफ गुड वाई कितना रखा पार्ले जी का मैंने पाँच पे रख लिया, ठीक है। ये फार्मूला है M U X upon P equal to M U upon P Y, ये दोनों बराबर होना चाहिए। यही कह रहा है कि ये गुड्स और ये गुड्स क्या दोनों क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए उसका सेटिस्फेक्शन लेवल। अब देखिए हमने एम यू एक्स को लिखा तो एम यू एक्स से पहला सेटिस्फेक्शन कितना मिलता है हमें, सौ का मिलता है, फिर नब्बे का मिलता है, अस्सी मिलता है, सत्तर मिलता है, साठ मिलता है, पचास मिलता है। जब हम गुड्स वाई यूज़ करते हैं, जाहिर बात है दूसरा गुड्स यूज़ करते हैं तो उससे सेटिस्फेक्शन क्या होता है, पैंतीस मिलता है, रेट उसका कम है तो जाहिर बात सेटिस्फेक्शन कम मिलेगा मुझे। पैंतीस मिलता है, तीस मिलता है, पच्चीस मिलता है, बीस मिलता है, दस मिलता है। क्योंकि जब हम अगली यूनिट जब हम अगली यूनिट कंज्यूम करते हैं कोई भी गुड्स को, तो उससे मिला सेटिस्फेक्शन क्या होता है, धीरे धीरे क्या होता है, घटने लगता है। जैसे मैंने एक गिलास पानी पिया तो मुझे हंड्रेड सेटिस्फेक्शन मिला, हमने कि दूसरा तुरंत गिलास पिया तो हमें नाइन्टी मिला, ठीक है। तो धीरे धीरे हमारा सेटिस्फेक्शन क्या होता है, हमारी प्यास बुझती रहती है तो हमारा सेटिस्फेक्शन क्या धीरे धीरे क्या होता है, घटता रहता है। जब बहुत तेज़ प्यास लगती है तो हमारा हंड्रेड का सर्टिफिकेट मतलब कि मिलता है तो मुझे बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है। और जब हम दूसरा गुड्स को यूज़ करते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए हमने पार्ले यूज़ पार्ले बिस्किट यूज़ किया, ठीक है, तो उससे मेरा सेटिस्फेक्शन कितना मिला, थर्टी फाइव मिला, फिर घटते घटते गया, ठीक है। आपने क्या बोला, M U X upon P X, M U upon P P Y. तो अब इसको डिवाइड करते हैं तो हमारा रेट कितना है, एम गुड एक्स कितना रेट है, टेन रुपीज़। तो hundred by ten, hundred by ten divide कितना आएगा, टेन आएगा। Hundred by ten nine, hundred by ten eight, seven six five. इसको हमने फाइव डिवाइड किया, फाइव से कितना आ गया, seven six five four three two. अब हम Consumer equilibrium, अब कहाँ पर हम लोग चेक करेंगे किस किस पॉइंट पर कि हमारे equilibrium मिल रहा है, ठीक है। देखिए इसमें कहीं टेन है, नहीं है, नाइन है, नहीं है, एट है, नहीं है, सेवन है, हाँ सेवन है, सेवन यहाँ मिला, सेवन यहाँ मिला, ठीक है, सिक्स यहाँ मिला, सिक्स मिला, सिक्स यहाँ मिला, फाइव यहाँ मिला और फाइव मिला। तो मतलब Consumer equilibrium इसको तीन पॉइंट पर मिल रहा है, ठीक है। कि इस शेड्यूल अकॉर्डिंग कंज्यूमर को तीन जगह पर equilibrium मिल रहा है। अब हम कंज्यूमर ये समझेगा कि तीनों में से सबसे बेस्ट कौन सा है जहां पर उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिला हो। तो इसका फॉर्मूला होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसको बोलते हैं प्राइस लाइन इनकम, ठीक है। P X into quantity X की plus P Y price of Y की और क्वांटिटी ऑफ वाई की, ठीक है। ये होता है इसका फॉर्मूला होता है, याद रख लीजिएगा आप लोग। इसको बोलते हैं प्राइस लाइन फार्मूला होता है कि जब क्या होता है कि हमारा क्या मिल जो प्राइस एक्स है हमारा, ठीक है, गुड एक्स की कितनी वैल्यू है और उसकी क्वांटिटी कितना हमने यूज़ कर रहे हैं, प्लस हम पी वाई की वैल्यू कितनी है, मतलब पार्ले बिस्किट कितनी है, गुड वाई की वैल्यू कितनी है, उसकी जो प्राइस है और उस, उसकी क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। इसको हम इसको अब मेजर करेंगे। हमें तीन पॉइंट मिला। पहला देखिए क्या लिखा है, पी एक्स, पी एक्स क्या है इसमें से, ए ये सेवन, तो सेवन पर फोर यूनिट कंज्यूम किया, तो सेवन पर फोर यूनिट किया तो उसकी प्राइस कितनी है, ठीक है, उसकी प्राइस कितनी है, दस रुपये डेयरी मिल्क की है और क्वांटिटी ने कितना यूज़ किया, फोर यूनिट किया, ठीक है, तो टेन इंटू फोर प्लस, ठीक है, पी वाई, पी वाई हमारा कितना है, पी वाई हमारा देखिए, पी वाई में देखेंगे क्योंकि यहाँ मिल रहा है तो हमारे उसकी प्राइस कितनी है पी गुड, गुड वाई की पाँच रुपया, तो पाँच रुपये इंटू पहला यूनिट कंज्यूम कर रहे हैं यहाँ पर सेवन, इसको मल्टी जोड़ेंगे तो कितना आएगा फोर्टी फाइव। लेकिन हमारे पास कितना हमारे रुपीज़ हमारे पास है कंज्यूमर के पास साठ रुपया है, और कंज्यूमर के पास कितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है पैंतालीस का, मतलब अभी भी मेरे पास पंद्रह रुपया बचा। मतलब अभी हम और भी क्या कर सकते हैं, हम, हम अपने कंजम्पशन लेवल को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। दूसरा ये, दूसरा देखते हैं P X into Q X, P X कितना दूसरा में हमारा यहाँ सिक्स, सिक्स है ना यहाँ पर आ रहा है, सिक्स इसमें आ रहा है यहाँ पर, तो टेन इंटू फाइव, तो टेन इंटू फाइव की हमने दस रुपया गुड एक्स की वैल्यू है, P X into five, five क्या हमारे इतनी commodity use किया हमने, यूनिट यूज़ किया, प्लस टू यूनिट ऑफ कितना है पी वाई का है, तो इसकी पाँच दो यूनिट इतना इंटू फाइव, ठीक है। यहाँ लिख लिया, उल्टा मैंने लिख दिया यहाँ पर है, इसका ऐसे समझ लीजिए यहाँ पर आप पाँच रुपये इसका रेट है और दो यूनिट कंज्यूम किया, ठीक है, तो कितना हो जाएगा हमारा दस, कितना हो गया साठ, यहाँ साठ रुपये हो रहा है। तो यहाँ पर जितना हमारे जितना हमने आ, मेरे पास जितना रुपया था उतना हमारा क्या हो गया, सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ गया उतना मेरा। एक बार और कंज्यूमर चेक करें कि उसके बराबर तो नहीं होगा, क्या उससे ज़्यादा होता है या उससे कम होता है। हम तीसरे की equilibrium में चेक किए तो वहाँ पे कितना हो गया, ten into six plus five into three, ठीक है ना, ten into ten into five और यहाँ पर कितना है, वाई कितना है, फाइव इंटू थ्री, तीन यूनिट पर तो कितना हो गया सेवेंटी फाइव। तो Consumer equilibrium सेटिस्फेक्शन यहाँ पर कितना सेवेंटी फाइव का मतलब कि ये साठ रुपये से ज़्यादा हो जा रहा है। तो हमारे पास जो रुपीज़ है कितना हमारे पास साठ ही रुपये है, तो हमारा सेटिस्फेक्शन कितना होना चाहिए, हमने बताया था ना कि उसकी मनी वैल्यू के बराबर होना चाहिए कि M U X upon P equal to M U Y upon P X. मतलब अगर साठ रुपये हमारे पास है तो हम साठ रुपये तक कई का अपना सेटिस्फेक्शन देखेंगे ना। अगर हम मार्केट में जा रहे हैं साठ रुपये मार्केट पॉकेट लेके आ रहे हैं तो हम थोड़ी सत्तर रुपये का अस्सी रुपये का सामान खरीद सकते हैं, ठीक है। तो तीनों पर देखते हैं तो Consumer equilibrium कहाँ मिल रहा है इसको, साठ रुपये पर। तो ये कह रहा है कि यहाँ पर क्या है कि जब ये कंज्यूमर क्या यूज़ करता है, consumer five unit of good X use करता है और two unit of Y use करता है, तो यहाँ पर कंज्यूमर को सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलता है, ठीक है। अब इसका हम ग्राफ बना लेते हैं इसको, देखिए स्टूडेंट ग्राफ कैसे बनता है। जैसे मान लीजिए, देखिए स्टूडेंट ग्राफ बना रहे हैं आप लोग, समझिए इसको, ठीक है। मान लीजिए हमने ये बना लिए, ये एक्स का बना लिए, ठीक है, ये हो गया एम you x, ये बना लिए एम यू वाई, ये हमारा यूनिट हो जाएगा। क्या कह रहा है, फाइव यूनिट ऑफ एक्स, हमें सेटिस्फेक्शन कहाँ मिल रहा है, इस पॉइंट मिल रहा है, सेकंड पॉइंट मिल रहा है ना, फाइव यूनिट ऑफ एक्स और टू यूनिट ऑफ वाई पर। Five, five unit of x, ठीक है, और टू यूनिट ऑफ एक्स यहाँ पर, ठीक है। जीरो ऐसे मान लीजिए, zero one two three four five, zero one two three four five six, ठीक है। इसे मान लीजिए तो यहाँ पर क्या पॉइंट, यहाँ पर क्या हो गया, M U X upon P X equal to M U Y upon P Y, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर क्या है, पॉइंट ई, तो यहाँ पर क्या equilibrium मिल रहा है, मतलब यहाँ पर कंज्यूमर को दोनों गुड्स से मिलने वाला सबसे ज़्यादा क्या है, सेटिस्फैक्शन है, ठीक है। तो ये फार्मूला इसी बेस पर लगेगा, इस तरह से ग्राफ बनेगा, इस तरह से आप कर लीजिएगा, ठीक है। Okay, thank you.